Assalamualaikum friends and welcome back to cook with Rayni's kitchen. आज की मेरी इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वाइट mutton korma की रेसिपी। मेरे पास बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे कि आप हमारे साथ mutton korma की रेसिपी शेयर करें, तो आज मैं आपके साथ वाइट mutton korma शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं मटन को मैरिनेट करके रख दूँगी। इसके लिए मैंने इसमें ऐड कर दिया है वन टीस्पून जिंजर पेस्ट और one teaspoon garlic paste. Garlic paste हम थोड़ा सा ज़्यादा ही लेंगे as compare to ginger paste और इसमें थोड़ा सा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप सॉल्ट ऐड कर दें। इसके साथ में ही आप इसमें दही ऐड कर दें यानी कर्ड, और ये मेरा बिल्कुल फ्रेश कर्ड है। तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें ब्लैक पेपर पाउडर भी ऐड करेंगे। अगर आपके पास वाइट पेपर पाउडर है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसमें अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे और इसके बाद में इसे हम कवर करके साइड में रख देंगे। तो चलिए इसे करीब एक घंटे तक के मैरिनेट कर लेंगे अच्छे से। और इसके बाद यहाँ पर मैंने एक बड़े से बर्तन में इसे बनाना है मुझे आज, तो इसलिए मैंने बड़े से बर्तन को हीट कर लिया है और इसमें ऐड करूँगी ऑयल। ऑयल आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितना भी आप रखते हैं कोरमा में। और इसके बाद इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करूँगी जैसे कि लौंग, इलायची, बड़ी इलायची और साथ में ही दालचीनी यानी सिनेमन स्टिक। इन सभी चीज़ों को हम इसमें ऐड कर देंगे। ऑयल थोड़ा सा एरोमेटिक हो जाएगा। इसके बाद हम इसमें दो से तीन बड़े अनियन जिसे हमने चॉप कर लिया है ऐड कर देंगे और अच्छे से इन्हें मिक्स करते हुए फ्राई करेंगे। हल्की सी अनियन फ्राई हो गई है। इस स्टेज पर मैं इसमें जो भी मैंने मैरिनेट करके गोश्त रखा था, मटन रखा था, उसे इसमें ऐड कर दूँगी और अच्छे से इसे चलाते हुए हम काफ़ी देर तक भून कर पकाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हम इसे प्रेशर कुकर में नहीं बना रहे हैं। आज मैं आपको इस तरह से खुले बर्तन में इसे बनाना सिखा रही हूँ। तो यहाँ पर साथ साथ में मैं कुछ मसाले भी ऐड कर दूँगी। सूखा धनिया है मेरे पास, थोड़ा सा दरदरा सा कुटा हुआ, साथ में ही रेड चिली पाउडर है, सॉल्ट है और पाउडर्ड कोरिएंडर है। इन सभी चीज़ों को मैंने इसमें ऐड कर दिया है। बहुत अच्छा टेस्ट आता है इन इंग्रेडिएंट्स को ऐड करने से। बिना मिक्स करे मैं इन्हें ऐसे ही कवर कर दूंगी और तब तक कि मैं आपको दिखा देती हूँ इन दोनों चीज़ों का मैं पेस्ट बनाऊंगी। अब ये देख सकते हैं आप, कुछ देर बाद मैंने इसे ओपन किया है। थोड़ा सा हमारा मटन भुन भी गया है। इस स्टेज पर मैं इसे मिक्स करना स्टार्ट करूँगी और अभी इसे हम और भी भूनेंगे। तो जब तक कि हमारा मटन अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता, सभी जो इंग्रेडिएंट्स हैं इसके अच्छे से मटन में चले नहीं जाते, तब तक कि हम इसी तरह से इसे चलाते हुए भूनते रहेंगे और पकाते रहेंगे।
अब इसे भूनते हुए कुछ देर हो गई है तो चलिए मैं इसे कवर कर दूँगी और मिलती हूँ आपसे पाँच मिनट के बाद। अब चलिए इसे ओपन करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये कुक हो रहा है। तो हम इसे एक दो बार और चला देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे हिलाते हुए कि ये नीचे तले में लग ना जाए, जल ना जाए इस, इसे देखते हुए। और इसके बाद में हम इसे फिर से कवर कर देंगे दोबारा और फिर उसके बाद हम इसे कुछ देर तक के और पकाएंगे, क्योंकि अभी मटन अच्छे से सॉफ्ट नहीं हुआ है, बस हल्का सा ही रोस्ट हुआ है, भुना है। मैंने इसे कुछ देर अच्छे से पका लिया है। अब इसके बाद मैंने जो काजू और कोकोनट का पेस्ट बनाया था उसे इसमें ऐड कर दूँगी और दोबारा से इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी और अच्छे से थोड़ी देर तक हम इसे खोल कर पकाएंगे और इसके बाद फिर से हम इसमें कवर लगा देंगे और इसे अच्छे से कुक हो जाने देंगे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा हमारा mutton korma रेडी हो रहा है। और तो चलिए मैं आपको एक और इंग्रेडिएंट दिखा देती हूँ। एक ग्राइंडिंग जार में आप ले लें थोड़ी सी फ़्रेश क्रीम और फ़्रेश क्रीम के साथ में ही आप इसमें थोड़ा सा ऐड कर दें मिल्क। मिल्क मैंने रूम टेम्परेचर पे लिया है। फ्रेश क्रीम ऐड करने से ये बहुत ही ज़्यादा रिच हो जाता है, इसका कोरमा जो होता है बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं ज़रूर ऐड करती हूँ वाइट कोरमा में, आप भी ज़रूर ऐड कीजिएगा। और इसे एक बार घुमा लिया है मैंने अच्छे से, जिससे ये बीट भी हो जाए और मिल्क के साथ ही अच्छे से मिल भी जाए, साथ में मिक्स हो जाए। तो इसके बाद मैंने इसे अच्छे से इसमें मिला दिया है और स्टर कर रही हूँ। क्विकली मैं इसे स्टर करूँगी कुछ देर के लिए, इसी तरह से खोल कर ही पकने दूँगी और इसके बाद फिर से मैं इसका कवर लगा दूँगी। तो आप देख सकते हैं हमारे कोरमा की थिकनेस भी बिल्कुल परफेक्ट है, इसी तरीके का ये हमें चाहिए था। बस आप इसे अब इसमें थोड़ा सा केवड़ा वाटर ऐड कर दें, थोड़ा सा मीठा इत्र ऐड कर दें और इसके बाद इसे कवर कर देंगे। कुछ देर के बाद जब हम इसे ओपन करेंगे तो ये बिल्कुल रेडी होगा, सभी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी होंगी। तो मैंने इसमें थोड़ा सा ऐड कर दिया है ग्रीन चिली और दोबारा कवर कर दिया है। फ्लेम को भी मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब आप देख सकते हैं ये mutton korma हमारा बिल्कुल रेडी है। कुछ देर के बाद मैं इसे सर्व करने जा रही हूँ और ये देख सकते हैं आप बिल्कुल परफेक्ट मटन हमारा जो है वो गल भी गया है, सॉफ्ट हो गया है, बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा बिल्कुल बावर्ची स्टाइल हमने आज ये mutton korma बनाकर रेडी किया है। उम्मीद करूँगी आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरी वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें आपको। मेरी आज की वीडियो में गाइस बस इतना ही। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।